दर्शकों, ज्योतिष शास्त्रों में रत्नों का विशेष महत्व है। आप रत्नों के प्रभाव से आप विपरीत परिस्थितियों को भी अनुकूल बना सकते हैं। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। सो मंगल की अगर बात करें तो एक अग्नि तत्व का जो है ग्रह है और ये हमारे शरीर के अग्नि तत्व को निरूपित भी करता है। बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी कुंडली में मंगल जो है सुस्त अवस्था में है या सुप्त अवस्था में है, जिसके कारण व्यक्ति या जातक के भीतर ऊर्जा की कमी देखी गई है। साथ ही विपरीत या पीड़ित मंगल होने की वजह से व्यक्ति जिद्दी, चिड़चिड़ापन और बहुत ही घमंडी होते हैं ऐसे व्यक्ति, और बहुत ही जल्दी गुस्सा इनको आता है बहुत जल्दी, जिसकी वजह से इनके बहुत से शत्रु हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत तीव्र जुबान वाले होते हैं, कुछ भी बोल देते हैं। साथ ही अपनी अपनी बातों पर अड़ग रहते हैं, अपनी बातों के लिए किसी की बात सुनना नहीं पसंद करते हैं, जिसकी वजह से इनको कई बार गलत निर्णय के कारण नुकसान भी उठाना पड़ता है। और जैसे मैंने बताया कि बहुत से शत्रु भी इनके हो जाते हैं। दूषित मंगल के कुप्रभाव को कम करने के लिए आप मूंगा रत्न धारण कर सकते हैं, लेकिन आप कोई भी रत्न, यंत्र या रुद्राक्ष धारण करते हैं तो उसके लिए आप किसी ज्योतिष से परामर्श के बाद ही धारण करें, किसी अनुभवी ज्योतिष से परामर्श करके ही इसे धारण करें, क्योंकि तभी आप इसका अच्छा फल देख पाते हैं। सही, अगर आप सही रत्न अपनी कुंडली के हिसाब से धारण करते हैं तो तभी आपको इसका अच्छा और शुभ फल देखने को मिलता है। अब जब आप ये रत्न धारण करते हैं तो ये आपके भीतर ऊर्जा को बढ़ाता है, साथ ही आपके अंदर जो भी नकारात्मक तत्व है उसको धीरे-धीरे ये समाप्त करता है। इसके बहुत से लाभ भी देखे गए हैं और बहुत से नुकसान देखे गए हैं। लाभ इस प्रकार होते हैं कि आप जब इसको धारण करते हैं तो इसमें आपकी जो करेज होती है, आपकी हिम्मत होती है, उसको पराक्रम को बढ़ाता है। साथ ही आपके अंदर ऊर्जा को संचालित करता है, जिसकी वजह से आप सही निर्णय लेने में आप सक्षम रहते हैं, क्योंकि आप अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाते हैं। इसके अलावा जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर ये पेंडेंट के रूप में उनको धारण करते हैं तो उनको बुरी नज़र से भी बचाया जाता है। इसके अलावा जो कुपोषण के शिकार होते हैं बच्चे, उनको भी ये काफ़ी अच्छी शुभता प्रदान करता है। व्यक्ति के भीतर ये रोग प्रतिरोध की क्षमता को बढ़ाता है, साथ ही आपके ऊर्जा को बलवान बनाता है, आपके मस्तिष्क के विकारों को दूर करता है, आपके मस्तिष्क में जो भी गतिविधियां हैं, जो भी प्रतिकूल गतिविधियां, उसको धीरे-धीरे इसको शांत करता है। साथ ही आपके अंदर धैर्य और साहस को प्रदान करता है। जो धैर्य होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप ठंडे दिमाग से ही सही निर्णय ले पाते हैं। अगर आप प्रशासनिक विभाग में हैं, सैनिक विभाग में हैं, पुलिस विभाग में हैं या डॉक्टर विभाग में हैं, तो आपको ये रत्न पहनने से बहुत ही अच्छा और शुभ लाभ देखने को मिलता है। अब दर्शकों, इसके बुरे प्रभाव को भी देखा गया। यदि आप कोई भी रत्न बिना परामर्श के धारण करते हैं तो निश्चित आपको बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। और रत्न धारण करने के कुछ क्राइटेरिया होते हैं, कुछ सावधानियां होती हैं, उसको भी आपको फॉलो करना चाहिए। अब जो कुप्रभाव है कुछ इस प्रकार है, जैसे गुस्सा का बढ़ना, घमंड का बढ़ना, साथ ही दूसरों को कम आंकना, इसके अलावा आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या भी हो सकती है, जिसमें आपकी मांसपेशियों से संबंधित समस्या होती है, कमज़ोर जो है आपकी जो रोग प्रतिरोध की क्षमता कमज़ोर होती है, साथ ही आपके त्वचा से संबंधित रोग या आपके रक्त से संबंधित रोग हो सकते हैं, नसों की समस्या हो सकती है, मानसिक समस्या हो सकती है जिसमें आपको अनिद्रा की समस्या हो सकती है जिसे हम इंसोम्निया कहते हैं। इसके अलावा धन से संबंधित समस्या भी आपको देखने को मिल सकती है। अब इसे धारण करने का तरीका क्या होता है कि किसी भी शुभ मंगलवार को आप प्रातः स्नान से निवृत्त होकर आप इस रत्न को कच्चे दूध और आप इसको जल, गंगा जल में अच्छे से धोकर स्वच्छ करके आप इसे धूप दीप दिखाकर हनुमान जी के सामने अपने मंदिर में रख सकते हैं। साथ ही एक लाल एक कटोरी में लाल दाल मसूर, लाल मसूर की दाल आप रख सकते हैं। उसके बाद इसको पूर्व दिशा में देखते हुए आप इसे धारण करें, लेकिन उससे पहले आप ओम हम श्री मंगलाय नमः का 108 बार जाप करें। मंगल का मंत्र है, आप इसे निरंतर जाप करें। इसके बाद आप इसे धारण करें। कुछ सावधानियां हैं, कुछ परिस्थितियां हैं जिसके आधार पर देखा जाता है कि आप इसे धारण कर सकते हैं या नहीं। जैसे कि अगर आपकी कुंडली में शनि मंगल की युति है तो आपको इसे बिल्कुल भी धारण नहीं करना चाहिए। साथ ही अगर आपका राशि या लगन आपका वृषभ है, तुला है, मिथुन है, कुंभ है और कन्या है तो आपको ये रत्न बिल्कुल भी धारण नहीं करना चाहिए। मूंगा रत्न जो है शुभ होना चाहिए। साथ ही इसको आप चांदी के धातु में ही धारण करें। साथ ही इसलिए अपने उल्टे हाथ में अनामिका की उंगली में धारण कर सकते हैं और पुरुष अपने सीधे हाथ के अनामिका उंगली में इसे धारण करें। इसके अलावा जो इटालियन मूंगा होता है वो सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है। कुछ सावधानियाँ आपको जैसे बरतनी है कि जैसे मैंने यही बताया कि आप इसे ज़रूर फॉलो करें। इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि किसी अनुभवी ज्योतिष के परामर्श के बाद ही आप कोई भी रत्न धारण करें। इसके अलावा मूंगा धारण करने से व्यक्ति के अंदर जो आत्मसम्मान की जो है वो जो दृढ़ इच्छा वो बढ़ती है। साथ ही आप विभिन्न प्रकार की जो आपके अंदर जो लोअर कॉन्फिडेंस की समस्या है उसको भी कमी देखने को मिलती है। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। जैसे मैंने बताया कि बच्चों के लिए बहुत ही लाभकारक होता है, कुपोषण के शिकार होते हैं या बुरी नज़र से इनको ये बच्चों को बचाता है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें। जितना हो सके हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें। हरे कृष्णा।